शकले आराथे श्थान, पुझे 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 में ब्रम्हा एंवं संकर, बहुत दिन धरे तपस्या एंवं कृष्णे आराथना करे शिले, तकन कृष्ण प्रक्डित हो थाजर के बोले शिलें जेसे तमरा की चाओ, तुम लोग क्या चाते हो, तकन ब्रम्हा ची पोले शि अचिए दिवित प्रकारे खर्डा करें, शे बर्षभानूँज उए ते जनो तहान लीला अमार उपरे जनुकार, आमी जनो पाथर पाहाड हो जनुकरहन कर या तहान उपरे तहान लीला करें, तकन बोले जिसे एवो मस्तू, ऐसा ही हो, ततन तेनी ब्रम्ह गिरी, ब्रम्ह आपने ते शंकरी महादेव भागवाने परमभक्त किनी तार निकटे प्राक्थना कर लें जे आनी चाहिजी आपनार चर्ण धूली अमार मस्तके ते सब्समें पडू एउन आपनार धोन नंद बाबार धोन जनो अमार परेते हो तफने ये एव मस्तु आइसा ही गो तका एई खाने ते शंकरी महादेव एई परवत्वे तेनी नंदीश्वर ताहार नामे खाले नंद बाबा प्रत्मे तार पुर्खान उत्रमे ते एई खाने ठाक्ते एक जन्दाजाचिन ताहार नाम चिड़ो आजामी तार दुईटी पत्नी डुआ पत्नी मढ्य के एक जोन गालीन ही अरे जोन खत्रियानी खत्रियानी ग्रवे वश्वर ते नंद बाबार बाबा परजन जन्म गुर्खान खत्रियानी ही चिड़ो आजस्याच माने को एक्टी छत्रियानी गर्वतिके और एक जन वाली नीट गर्वतिके, तो ये दोनों हाई लगते हैं, नंद, इसके बाद ने पड़ जन्य के पुत्र हुए, नंद महाराद, उपानन्द, नंद, सुनन्द, अभिनन्द आनन्द, पान जन पुत्र, आब आर सुसे ने पुत्र ह ने बशुदेव महाराद, तहां बड़ो भाई लागतें उग्रशें, तिनी अन्यमा ता थीके उत्पन्द, तादे संग्देश कुतुम्बगिरी छिलो, परवर्तिकाले ते, नंद थीके होलें क्रिष्ण, आर बशुदेव महाराद, जे सुसे ने पुत्र, ताद थीके, वो इखने क्रिष्णे एंग बलदेव होलें, आबार एल्मथेल बहुर अकमे रहस्या महीं बार-बार बोले छिए इसाब, क्रिष्ण किन्थु आंसिक रुपे थे, वशुदेव देवकी गर्वे थे, आइस्वर्ज भाव धार्ण करे उखाने ते, आदिर्भू थोले, आ विखाने आदिर्भाव एकाने ते जन्व लीला, ओखाने, होलो की रुकम हवे ते, एकाने पुर्वे तहरा बर्षबास करतें परजन्न, किन्तु तहार पांच जंग छेले होलें, सोब छेले दरके भीवाद दिये छें, सब लड़कों की शादी कर दी, नंदवबावी की जो सोदाजी से हुई, किन्तु शबको होने परभी, सबको तो पुत्रुवा, चार भाईयो को किन्तु नंदवबाव को कोई कुत्र नहीं, नंद वड़कों कुनू छेले होलों न, अनेक दीन ते नी परतिख्वा करलें, ये अमार कोनो? एक्टी नाती हो नंद बावार छेले हो बयस ताहर बारते लागलो तेनी प्रवढ़ावस्था प्राप्थोल एन पंचास पस्थर प्रायग बयस हो याश लो किन्तु ताहर कोनो पुक्त्र नाए तकने एक्टी बौन आचे निकटे ते ताहर नामजिया आशी सेश्वार महादेव आशी सेश्वार महादेवर निकटे ते ओई खने ते तेनी प्रति दिन श्नान करे और ओई संकरे आराधना करते लेग्ट आराधना करते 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 संकर संतुस्थ होलेग्ट तिनी ते देखलें एई नंदबाबार निट्य पुत्रेई कृष्णा तकन आमार भोलते दोस्की आमी बोले दी तकन तेनी बोले दिलें यहां तुमार नाती होबे खुब सुन्दर आज योगतरमद्दे से ती प्रसित्त होबे नारायने समाम तहार भुण होबे पर्म सुन् तुमी कोनो चिंता करोना तकन से बर्मिया अतन प्रसम्न होलें एई खाने पिपल फिर लें किन्तो एखने केशी देखतेर आप जेकम होते अत्या चार बारते लागलो एन असुर्गने अत्या चार बारते लागलो शेष्पर्यम तेखनकार गरुगर्ट सब भास चोरे आखावार जन्न जोल चाई आख तहाँ देर कोंगो प्रय जन्न है एजने केशी द्रच परे ना प्रकार चाथ चार बोते लागलो कंसे चार बठाई ते लागलो आर एदिगे देखलें ये से करकार खास पुली सब सेश वे एशे थे अते विचार कर लें नंद बाई ठक न आमरा चलिये खन जाई महा बने ते वही खने निकटी ते जमुना नदी प्रभाहित संदर बन विशाल तहारी एरिया तार नामी वचे महा बन गरु बुली के चरवार जन्न प्रचूब भास रे छे कोन उत पात नाई कुछी नाई चलो खने जाई बिष्भानु माराय तहा आईना चलो एक गार अरलख्खो शब प्रकारे नंदवाबा थिके उतिनी कमान अंगड़ो आखन तारा दूजनी करे दिये इनी चले गलेन महा बने ते आर उनी चले गलेन पासे ते तार ससुराल छिलो ताकं तिनी चले गलेन राव ले ते ओखने ठाटके लाने कुछ समाय परे ते अल पुस्वामे परे क्रिश्णर वह खने ते प्राधुर हाँ हो है वह खने एनी लीगा प्रकास करें एन न पंदर दिन परे श्र्मति जो कृतीकार सुंगरी गर्वे ते स्रीमति राधिकार जनम है अथवा कमल पूस्पे ते जरक महामि गर्वन करे चिला मुखा प्रिश्भानु महाराज राधिका के प्राफ्त होने उनको राधिका को मिली और उनको लेकर के उनको दे लिया कृतिका जी को अब ये 15 दिन की छोटी बड़ी है लिलाएं फिर सब होने फिर उहां से जब देखा जे तुतना और त्रिणा वर्त्व शकता सूर ये सब उत्पा करने लग गए जमलार्जिन भंजन हुआ उसमें भी किसने के विपत्ती की बाते हुई सोचा जी अब यहां नहीं दाना है बस वहां से गायों को ले करके अपने पूरे परिवार को ले करके क्रिश्ण चंद्यजी को पितान नंद बाबा चले गए छटी करा में वहीं पर अ ब्रज मने की ब्रज ब्रज ती इती ब्रज मने चलती चलता है गाडियों पर ले लिया शमान गईयों को हांग दिया बच्छों को ले लिया परिवार के साथ में चले गए जहां गए बस वहां पर थार गए इसी तरह से यह साथ गोकुल है इसका भी नाम गोकुल है जहां ज द्ञायों को ले करके गो गाईनों इनको गोमने गोबट्सर गोमने गोफिस Aa जोफ लोगों को ले करके चलते थे तर ख्र थिक्रम को ले फिसेजन शर्ञ्डि मेरालगार में फिर वहां पर पांच में आप की रढकि नित्याजी पास में रहे तिर वहां शे कमें बलॉट Kos जब आये, तब उसमें उनकी उमर पवगंड उमर हो गई थी, पवगंड मने पांच से लेकर के, नौ बर्स के, दस बर्स के अंदर में जो उमर होती है, उसको पवगंड लगाते हैं। फिर आठ बर्स से और एक ज्यार सुना चगरवर्दी ठाप रिये, उनके एक एक दिन का ही साथ दिया है, स्रीमत भागवत कितिका ने, कहां पाप कैसे रहे, कौन कौन सी लीला, कौन कौन सी तिथी को ये भी बढ़ने कि आ गया है, विजे जानने के लिए स्रीमत भागवत कित प्रोशेशन लेकर के गोपलोग गायों को लेकर कृष्ण और बलदेव गोचारिन करने के लिए जाते हैं, तेह लेती हैं, जब जाती हैं तो बहुत दूर तक उनको पहुंचाने के लिए जाती हैं, और एक दूर परियंत जशोदा मान लंद बबाबा, आप बल्जबाश् पुना के निये जिये दिया से, कृष्ण सबत करते हैं मैया तू लड़ जा, पिता जी आप लोड जाएं, फिर उनको लाल लड़ा करके, आशिर बाद दे करके, और तब फिर उनको चुलते हैं, बल्देव जी प्रतिग्या करते हैं, मैं इसकी सब प्रकार से रक्षा का भा सफया है जो कृष्ण की सब समय रक्षा कर सके हैं, ऐसा ही उसको सबस्का वो Kirsty से बढ़ हुआ, कृष्ण के तरह तरह के सखा है, कोई सखा, कोई प्रियासखा, कोई प्रियानर्म सखा कोई सुषिस सखा ऐसे सबसखा है इसका भी बड़ा रस्मे भी भाग है प्रियन नर्म सखा उनके गोपियों से मिलन ने भी उनका शंग देता है ऐसे सखाओं में सुबल, सिदान, मधुमंग, लित्यादी, लवंग, इत्यादी हैं स्टोप कृष्णा है सखा लोग उनसे छोटे हैं ता उमर में और उनकृष्ण की चाणों की सेवा करते हैं जब जब कोई जरुत होते गईयाद को हाँ करके लाते हैं बस सब सखाओं को लेकर के गोचारण करने के लिया पर जाते हैं प्रति दिन और प्रति दिन जब आते हैं लोडते हैं तो अट् बिशेश करके गोपाल चंपु इत्यादी में जी गुशानी का वर्णन है कहां पर रंधं साल आठी नंद जी का रहने का घर कौंग जो सुदा जी का घर कौंग सा है पल्देजी रोहनी को लेकर के मैयाद के साथ में कहां राते थे यह सब का बड़ा सुंदर वर्णन है रोश रोशोई घर बीच में रोशोई घर से एक तरफ में कृष्णन जी का घर और बीच में एक स्थान है जहां पर किस्तिमकी राजिका जी रोशोई करने के बाद में जब रांत हो जाती है तो उसमें आती है वहीं से राधा कृष्ण का दर्शन होता है इन सब दिलावों का यह प्रमसोभाग है यह ऐसे जगह में हम लोग आये हैं हम लोग आमरा वैस्प्रतिस्षा कारेकार का धूली आमरा मस्त केते धार्न करें दिये नंद बाबा जो सोधा मैया, क्रिष्णा, दाव जी, रोहनी जी सब परिकर्ण गण के प्रणाम करें दिये ता पर एक हंति के आमरा कर्मसोभ मीचे जाओ आपना रेक्ती काश करवे निखाम का पंडा कुछ शुशी लमा दे। गरिंग लोग अल्क वैसे से की पर लोग गमन करेंगा। आपना रेक्ती को असुशी लमा देखे आचे आपना जब किंचित कुछ कम से कम एक ताका तावस्त्य ही दू ताका भी जब जब तावश्ता भाल। आपना दिले कोथा दिवेन कहां देंगे आप लोग। इसलिए पंडा जी के लिए जरूर कुछ आप लोग यहां पर एक तुट्यार भूप्या पांटिशा जब आप लोग को सकें यहां पर और बासाना में यह दो जगा पंडों का हैं इसके बाद में तो हम लोग मत्पु हुए हैं यह स्थान है उद्धाव क्यारी यहीं पर गोपियों के साथ में उद्धाव जी मिले थे अभी हम लोगों का कृतन बंगला में बड़ा ही सुन्दर सरश कृतन है कि बहुत करने से ऐसा कोई भी पत्थर तक भी नहीं होगा जो पिखल नहीं जायए कि रगुनात दाशा गुर्ष्वामी जी कृतन कर रहे हैं बंगला जानने वाले लोग तो कृतन सही समझे जो कि हिंदी जानने वाले हैं उनके लिए कृतन का थोड़ा सा भाव में बतला रहा है